Hello guys, thank you so much for clicking in. This is your host for this video Amogh Aggarwal. So आप लोगों के लिए आज एक नई और बढ़िया वीडियो लेकर आया हूँ।
आज बात करेंगे XT+ और XZ+ variant के बारे में। ये वाला जो वेरिएंट है वो है XZ+ variant. इन दोनों के बीच में एक वेरिएंट आता है XZ, लेकिन आज हम बात करेंगे XT+ और XZ+ variant के बारे में।
और ये वाला जो वेरिएंट है वो XT+ variant है। इसकी वीडियो आपने देखी होगी, आई बटन में लिंक दे दूंगा या डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, आप देख सकते हो। XT और XT+ variant में जो डिफरेंस मिलता है वो सिर्फ और सिर्फ पैनोरामिक सनरूफ का मिलता है। तो यानी कि XT variant और XZ variant में क्या क्या डिफरेंस मिलता है, आइए बात करते हैं उसके बारे में, और क्या क्या डिफरेंस मिलता है और क्या क्या प्राइस रेंज में डिफरेंस मिलता है आपको, कौन सा वाला ज़्यादा Value for Money variant है, आइए इस वीडियो में बात करते हैं। फर्स्ट डिफरेंस जो आपको इन दोनों में देखने के लिए मिलेगा वो मिलेगा xenon HID headlamps, projector headlamps आपको इसके अंदर मिलते हैं, HID projector headlamps मिलते हैं आपको XZ variant में। वहीं आपको XT variant में नॉर्मल प्रोजेक्टर हेडलैम्प्स मिलेंगे, HID नहीं मिलती है इसके अंदर, आपको हेलोजन बल्ब ही मिलता है। तो फर्स्ट डिफरेंस तो यही है कि XZ में आपको bi-xenon HID headlamps मिलेंगे, प्रोजेक्टर हेडलैम्प्स, उसके अंदर आपको हेलोजन हेडलैम्प्स ही मिलते हैं प्रोजेक्टर सेटअप के साथ। नेक्स्ट डिफरेंस जो आपको दोनों गाड़ियों के अंदर मिलता है वो मिलता है फॉग लैम्प्स में कॉर्निंग फंक्शन का, यानी कि हाँ XZ में आपको फॉग लैम्प्स में कॉर्निंग फंक्शन का ऑप्शन मिल जाता है, वहीं आपको XT में कॉर्निंग फंक्शन का ऑप्शन नहीं मिलता। जो नेक्स्ट डिफरेंस है वो यही है कि इसके अंदर आपको कॉर्निंग फंक्शन नहीं मिलेगा, वहीं इसके अंदर आपको कॉर्निंग फंक्शन मिल जाता है। तो नेक्स्ट डिफरेंस कॉर्निंग फंक्शन का। हाँ तो guys coming to the next difference जो आपको XZ में मिलेगा और XT में नहीं मिलेगा आउटर लुक में, वो है इसका shark fin antenna G S. XT में आपको नॉर्मल पोल टाइप एंटीना ही मिलता है, ये आप देख सकते हो, पोल टाइप एंटीना मिलेगा आपको XT में। वहीं आपको XZ variant में शार्क फिन एंटीना मिल जाता है। So the next difference between both the cars is shark fin antenna outside end से। हाँ तो guys coming to the next difference, दोनों गाड़ियों के अंदर जो कि डिफरेंस मिलता है वो है आपका अलॉय व्हील्स का। इसके अंदर आपको यानी कि XT variant के आपको नॉर्मल ही अलॉय व्हील्स मिलते हैं, इस कलर के आप देख सकते हो। टायर साइज सेम है, 18 इंचेस का अलॉय व्हील्स आपको इसके अंदर मिलेगा, सिमिलरली 18 इंचेस का अलॉय इसके अंदर मिलता है। Tata इसको नॉर्मल अलॉय व्हील्स के नाम से बुलाता है, और जो इसके अंदर अलॉय व्हील मिलता है वो आपको मशीन्ड अलॉय मिलता है, ये आप देख सकते हो। ग्रे और सिल्वर ट्रीटमेंट मिलती है आपको, डुअल टोन फिनिश मिलता है, which looks really nice and elegant. 18 inches का यही है, 18 इंचेस का वो है दो सौ पैंतीस साठ आर अट्ठारह, ठीक है। लेकिन आपको अलॉय का डिज़ाइन मिलेगा डिफरेंट दोनों गाड़ियों के अंदर। So the next difference between both the cars are alloy wheels. Exteriors में आपको यही डिफरेंस देखने के लिए मिलेगा दोनों गाड़ियों के अंदर। अब coming to the next difference जो कि आपको दोनों गाड़ियों के अंदर मिलता है वो है इंटीरियर्स में। XT variant के अंदर आपको फैब्रिक अपहोल्स्ट्री मिलती है, ये आप देख सकते हो, फैब्रिक अपहोल्स्ट्री मिलती है वाइट कलर की स्टिचिंग के साथ ऑल ओवर दी कार आप ये देख सकते हो। ब्लैक कलर की फैब्रिक अपहोल्स्ट्री मिलेगी वाइट कलर की स्टिचिंग के साथ। डोर पैड पे भी आपको ब्लैक कलर की फैब्रिक अपहोल्स्ट्री मिलती है।
आपको जो एक्जेड वेरिएंट में मिलता है वो मिलता है वाइट कलर की लेदर अपहोल्स्ट्री। डोर पैड पे आपको लेदर अपहोल्स्ट्री मिलती है, प्लस आपको सीट्स पे भी लेदर अपहोल्स्ट्री का ऑप्शन मिल जाएगा। तो उसके अंदर आपको ब्लैक अपहोल्स्ट्री मिलती है, इसके अंदर आपको वाइट अपहोल्स्ट्री मिलेगी। वो फैब्रिक फिनिश के साथ है और ये लेदर फिनिश के साथ है। ये आप देख सकते हो। यहाँ पे आपको आर्मरेस्ट भी जो मिलता है वो कि आपको लेदर का मिलता है। सिमिलरली अगर आप XT की बात करें तो यहाँ पे जो आर्मरेस्ट मिलता है वो आपको फैब्रिक अपहोल्स्ट्री के साथ मिलता है। So the next difference between both the cars is fabric upholstery and leather upholstery. Coming to the next difference between XZ and XT is drive modes, जहां आपको XT के अंदर स्पोर्ट मोड, नॉर्मल मोड और सिटी मोड मिलता है। स्पोर्ट मोड, इको मोड और सिटी मोड मिलता है XT वेरिएंट के अंदर। वहीं आपको XZ वेरिएंट के अंदर टेरेन सिस्टम मिल जाता है, जिसके अंदर आपको रफ, वेट और नॉर्मल मोड मिल जाता है। तो जो नेक्स्ट डिफरेंस आता है वो आता है टेरेन सिस्टम का। इसके अंदर आपको नॉर्मल मोड ही मिलेंगे, इको मोड, सिटी मोड और स्पोर्ट मोड। इसके अंदर आपको eco mode, city mode, sport mode, उसके अलावा rough road, sorry rough mode, wet mode and आपको नॉर्मल मोड भी मिल जाता है। सो गाइस, जो नेक्स्ट डिफरेंस आपको दोनों गाड़ियों के अंदर मिलता है Tata Safari के अंदर, वो है JBL के speakers. Tata Safari XT variant में या XT plus variant में आपको 8 स्पीकर्स, 4 ट्विटर्स तो मिलते हैं, लेकिन वो आपको JBL के नहीं मिलेंगे। ठीक है, ये आप देख सकते हो यहाँ पे JBL की कोई ब्रांडिंग नहीं है। वहीं आपको XZ वेरिएंट के अंदर 8 स्पीकर्स, 4 ट्विटर्स और एक सबवूफर भी मिल जाता है। यहाँ पे आप देख सकते हो JBL की बैजिंग मिलती है आपको। तो आपको सबवूफर भी दिखा देता हूँ XZ वेरिएंट का। ये आप देख सकते हो सबवूफर मिलता है आपको XZ वेरिएंट के अंदर, जो कि आपको XT या XT plus वेरिएंट के अंदर नहीं मिलता। So the next difference between both the cars is JBL speakers. Coming to the next difference जो कि आपको XZ और XT में मिलता है वो है एयरबैग्स का। यानी कि आपको XT वेरिएंट के अंदर 2 ही एयरबैग्स मिलते हैं, वहीं आपको XZ वेरिएंट में 6 एयरबैग्स मिलेंगे। जी हाँ, XZ वेरिएंट में आपको मिलते हैं 6 एयरबैग्स, वहीं आपको XT वेरिएंट में मिलते हैं 2 एयरबैग्स। नेक्स्ट डिफरेंस की बात करते हैं तो वो है हिल डिसेंट कंट्रोल। ये आप देख सकते हो XZ वेरिएंट में आपको हिल डिसेंट कंट्रोल का ऑप्शन मिलता है, वहीं आपको जो ये वाला वेरिएंट है XT वेरिएंट है, इसके अंदर आपको हिल डिसेंट कंट्रोल का कोई भी ऑप्शन नहीं मिलता। Next difference between both the cars is 6 way electronically adjustable seats. XT variant में आपको मैनुअल एडजस्ट के साथ ही सीट्स मिलेंगी, वहीं आपको जो XZ वेरिएंट है उसके अंदर आपको 6 वे इलेक्ट्रॉनिकली एडजस्टेबल सीट्स मिलती हैं, ड्राइवर सीट वाली। दिखाता हूँ मैं आपको।
ये आप देख सकते हो ड्राइवर सीट जो मिलती है आपको वो सिक्स वे इलेक्ट्रॉनिकली जिसके साथ मिलती है। प्लस आपको इसके अंदर आइसोफिक्स चाइल्ड सीट्स माउंट्स मिलेंगे एक्जेड वेरिएंट में, वहीं आपको एक्स टी वेरिएंट में आइसोफिक्स चाइल्ड सीट्स माउंट्स नहीं मिलते हैं। नेक्स्ट डिफरेंस की बात करते हैं तो वो है I R V M. X T variant में आपको मैनुअल I R V M ही मिलता है अंदर, वहीं आपको एक्जेड वेरिएंट के अंदर ऑटो डिमिंग I R V M मिल जाता है। अब coming to the next difference जो कि आपको दोनों गाड़ियों के अंदर मिलता है, इलेक्ट्रॉनिकली हैंड ब्रेक। यस, आपको हैरियर के एक्स टी वेरिएंट में cockpit design manual hand brake मिलता है, वहीं आपको एक्जेड वेरिएंट में ऑटोमेटिक पार्किंग ब्रेक का ऑप्शन मिल जाता है। जो नेक्स्ट डिफरेंस आपको दोनों गाड़ियों के अंदर मिलता है वो है इसका, अ, स्पीडोमीटर यानी कि इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर। यहाँ पे आपको एक्स टी वेरिएंट के अंदर बेसिक इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर मिलेगा, जिसके अंदर आपको, अ, R P M meter, M I D और आपको इसके अंदर स्पीडोमीटर दिखाता है। काफ़ी बेसिक इन्फॉर्मेशन मिलेगी आपको इसके अंदर। तो आपको जो एक्स टी वेरिएंट के अंदर इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर मिलता है वो काफ़ी ज़्यादा बेसिक मिलता है। वहीं अगर एक्सजेड वेरिएंट की बात करते हैं तो मैं आपको दिखा देता हूँ, उसके अंदर आपको सेवन इंचेस की टी एफ टी डिस्प्ले मिलती है। ये आप देख सकते हो सेवन इंचेस की टी एफ टी डिस्प्ले। ये आपको डिजिटल डिस्प्ले मिलेगा, यहाँ पे आपको स्पीडोमीटर मिलता है। इसके अंदर आपको काफ़ी सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाती है। सो तो नेक्स्ट डिफरेंस मिलता है वो मिलता है इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर का।
चलिए प्राइस की बात करते हैं तो XT+ और XZ+ वेरिएंट के एक्स शोरूम प्राइसेस आप लोगों की स्क्रीन के ऊपर फ्लैश हो रहे हैं और ये prices as per the Dehradun showroom price list हैं। अब अगर मैं प्राइस डिफरेंस की बात करूँ तो मोटा मोटी दो लाख रुपए का डिफरेंस मिलेगा आपको XZ+ और XT+ वेरिएंट के अंदर। तो अगर आपके पास दो लाख रुपए हैं तो आपको प्रीमियम फीचर्स के लिए जाना चाहिए। एल्स XT+ वेरिएंट आज भी सबसे ज़्यादा Value for Money वेरिएंट है अकॉर्डिंग टू मी। ऑल्सो दो लाख रुपए जो आपको एक्स्ट्रा पे करने के बाद फीचर्स मिलते हैं वो जस्टिफाई करते हैं इसके प्राइस को। काफ़ी प्रीमियम फील ज़रूर होता है इसके XZ+ वेरिएंट के अंदर बैठकर। बाकी गाइज आपको कैसी लगी वीडियो कमेंट में जाके ज़रूर बताना। अगर वीडियो ज़रा भी पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक करें वीडियो को, सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को और बेल नोटिफिकेशन भी ऑन कर लें। काफ़ी ज़्यादा मोटिवेशन मिलती है जब आप लोग लाइक करते हो वीडियो को और सब्सक्राइब करते हो और कमेंट करते हो मेरी वीडियोस के ऊपर। तो please keep supporting and keep loving. चलिए फिर वीडियो एंड करते हैं उसी नोटिस के साथ, गाड़ी के बाहर सड़क के ऊपर कूड़ा कचरा नहीं फेंकेंगे और रोकेंगे उन लोगों को और टोकेंगे उन लोगों को जो ऐसा करते हैं। कार डस्टबिन यूज़ करिए, गार्बेज बैग यूज़ करिए, लेकिन कूड़ा और कचरा गाड़ी के बाहर सड़क के ऊपर मत फेंकिए। ये हमारे लिए भी काफ़ी ज़्यादा हार्मफुल है और हमारे देश के लिए भी काफ़ी ज़्यादा हार्मफुल है। डिस्क्रिप्शन में आपको अमेज़न के लिंक मिल जाएंगे जहाँ से जाकर आप इन सब चीज़ों को परचेज़ कर सकते हो। तो जाइए परचेज़ करिए इनको और यूज़ करिए। So let's take a small initiative not to throw garbage on road and also stop others from doing so. चलिए फिर मिलता हूँ ऐसी किसी और वीडियो में। Till then bye bye, take care, signing off.